तो ये बिरौल की धरती तो पूजनीय है ही। तो मैं भी यहाँ से सोच सोच रहा हूँ क्यों न एक छोटा सा काम इस धरती से स्टार्ट करके पूरे हिंदुस्तान में इस तरह का मैसेज जाए कि बिरौल भी कोई एक शहर है और यहाँ भी एक वृद्धों के लिए अच्छी सेवा की सुविधा है। लोग यहाँ
अपने दुख और दर्द से तो हर कोई कहार जाता है, लेकिन असल में जो दूसरे का दर्द समझे, जो दूसरे का दुख को अपना दुख समझे, ऐसे बहुत कम लोग आपको इस दुनिया में मिलेंगे। आज हमारे साथ एक ऐसे शख्सियत बैठे हैं जो किसी पहचान के मोहताज नहीं है। हमारे साथ डॉक्टर श्री राम कुमार जी बैठे हैं और इनका अदृश्य अपार फाउंडेशन है। क्या है अदृश्य अपार फाउंडेशन, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले आपको बता दें कि हम बिहार के दरभंगा जिला के बिरौल में मौजूद हूँ। आज इनके कार्यालय हम पहुँचे और जैसे ही पता चला कि एक बड़ा एनजीओ इस वक्त काम कर रही है, किस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, किन के लिए काम कर रहे हैं, तो हम जानने के लिए यहाँ पहुँचे हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत स्वागत है mobilereporter पर।
जी जी आकिब जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और यहाँ तक पहुँचे हैं, हम सारे अपने प्रिय mobilereporter को प्रणाम करते हैं और धन्यवाद देते हैं अदृश्य अपार फाउंडेशन की तरफ से।
सर, अपार फाउंडेशन जो है इनका उद्देश्य क्या है, किन क्षेत्रों में काम कर रही है, इसके बारे में विस्तार से थोड़ा जानकारी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं वो जानना चाहते हैं कि अदृश्य अपार फाउंडेशन है क्या और इनका काम क्या है, मुख्य उद्देश्य क्या है।
दरअसल मैं छोटी सी इस पर मैं प्रकाश डालना चाहूँगा कि अदृश्य अपार फाउंडेशन क्या है और ये इसमें कैसे हम इसको सींचे हैं और कहाँ से शुरुआत किए हैं। हम 30 साल से दरअसल अदृश्य अपार फाउंडेशन पर डिजाइन कर रहे हैं। डिजाइनिंग मेरा ये है कि हमारे समाज में वृद्धों के प्रति जो उदासीनता है, उस उदासीनता को हम किस तरह से फिर कायम करें। हमारी संस्कृति जो धीरे-धीरे नगण्य होती जा रही है, उस संस्कृति को फिर से हम कैसे दोहरावें, उसके लिए मैंने एक जागरूक अदृश्य अपार फाउंडेशन के तरफ से किया है। वृद्धों को जागरूक करते हैं कि आप समाज से जुड़ करके रहें, अपने परिवार से जुड़ करके रहें। अपने परिवार में जुड़ने से आपको परिवार की भी शांति कायम रहेगी, परिवार में वो मिलवर्तन भी कायम रहेगा, बच्चों में जो उदासीनता आ गई है वो भी उदासीनता कायम रहेगी। जी, हम आपके माध्यम से ये कहना चाहेंगे कि हर संस्था की कुछ न कुछ नियम होती है और उस नियम के आधार पर संस्था चलती है। तो हमने संस्था में जो डिजाइन किया है वो मेरा टैगलाइन है जो सामाजिक कार्य से अध्यात्म की ओर। अध्यात्म हमारे बीच से नगण्य होते जा रहा है, चाहे वो किसी भी समुदाय से जुड़े हुए हों, चाहे वो हिंदू समुदाय से हों, चाहे वो क्रिश्चियन से हों, चाहे वो मुस्लिम समुदाय से हों, वहाँ कहीं न कहीं आध्यात्मिक जो आध्यात्मिक जो हमारी संस्कृति में जो कूट कूट करके भरी हुई थी, वो दरअसल में थोड़ा सा नगण्य हो रहा है, जिसमें, जिसके कारण समाज में इस तरह की बेमनस्ता आती जा रही है। बच्चों में उदासीनता, हायर एजुकेशन के कारण उदासीनता होगी। क्यों होगी? तो आप जब अपने बच्चे को हायर एजुकेशन देंगे तो उसमें समय का अभाव हो जाता है, जिससे बच्चे अपने माँ बाप को छोड़ते नहीं हैं, थोड़ी सी उसमें दूरियां हो जाती है। दूरियां के कारण उसमें खटास हो जाता है और वृद्धों को उदासीनता जीवन जीना पड़ता है। तो उसमें मैंने बहुत सारे परिवारों को जगह जगह कैंप लगा करके, जैसे कि मैंने कल सोनपुर में कैंप लगाया, उसमें बहुत सारे पदाधिकारी, डॉक्टर अंजुम परवेज़ भी वहाँ पधारे हुए थे, न्यूरो फिजिशियन थे, आरबी मेमोरियल के डॉक्टर रमन जी भी पधारे हुए थे, डेंटिस्ट थे। हमने सारे टीम ले जा करके वहाँ चिकित्सक के माध्यम से वृद्धों की हमने चेकअप भी किया, उसको दवा भी दिया और एक जागरूक फैलाया समाज में कि ये अवस्थाएं में जो हार्ट अटैक होती है या डायबिटीज़ जो बढ़ता है उसको कैसे हम नियंत्रण करें। तो उसके लिए हमने फिजिकल का भी प्रोग्राम किया कि आप लोग कैसे मॉर्निंग वॉक करेंगे, आपका खान पान भी सही होना चाहिए और खान पान के साथ साथ वहाँ की जो संस्कृति है या वहाँ की जो परंपराएं हैं, वहाँ का जो रिलेशनशिप है परिवार में, उसके लिए भी हमने 10 मिनट का प्रोग्राम रखते हैं और बताते हैं जो युवा पीढ़ी है उनको कि भाई अपने माता पिता को जोड़ करके रखें, उससे अलग होना नहीं है। क्योंकि अलग होना नहीं है कि उन्हीं के कारण आज आपकी पैदाइश हुई है, आज न कल आपको भी वृद्ध होना है। जब आप वृद्ध होंगे तो फिर आप उसी स्टेज पर होंगे जहां आपकी आज माँ और पिता है। तो आखिर उस जन्मदाता को, उस प्राणदाता को, जहां से हम चलना सीखते हैं, जहां से हम बोलना सीखते हैं, हर माँ बाप अपने बच्चे के लिए क्या नहीं त्याग करता है। जहां भी जो शब्द से हम कहना चाहें वो शब्द बहुत कम है। वो बच्चे के लिए हर माता पिता बलिदान हो जाता है और उस अवस्थाएं में आप उनको थोड़ा सा अगर तिरस्कार करते हैं तो उनको बहुत बड़ा ठेस पहुंचता है दिलों पर, जिसके कारण डायबिटीज़ और हार्ट अटैक और बहुत सारी बीमारियां होती है। मेन वजह यह है कि तिरस्कार के कारण ही वृद्धों में उदासीनता जो होती है और वही एक बीमारी का कारण बनता है। तो उस बीमारी की हम देखरेख करते हैं, दस दिन की दवा देते हैं और वृद्धों को भी समझाते हैं और युवा को भी समझाते हैं कि अपने परिवार को जोड़ करके रखना है, अपने माता पिता को ईश्वर समझ करके प्रार्थना करना है कि आप ही के कारण हमारी ये दिशा और दशा बदली है तो हम आपको कैसे छोड़ें। इस
यानी कुल मिला के कहें तो गांव-गांव जाकर जागरूकता के साथ साथ आप एक अच्छे डॉक्टर भी हैं, तो सलाह भी देते हैं और दवा भी देते हैं।
जी जी, हम दवा भी देते हैं आवश्यकता अनुकूल। हम पूरी सेवा तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन हम औषधि के रूप में दस दिन की दवा ज़रूर देते हैं। एक संजीवनी के रूप में हमने उनको जागरूक करते हैं कि दस दिन की आप दवा खाएं। डॉक्टर की टीम रहती है, जहां ज़रूरत जो पड़ती है वो डॉक्टर का टीम सारा देख रेख करते हैं। उसमें हमारी मैडम भी रहती हैं और पूरे टीम रहता है। उस टीम में बहुत सारे कार्यकर्ता हैं, वो कार्यकर्ता का भी बहुत बड़ा निःशुल्क योगदान करते हैं। वो लोग निःशुल्क अपने पैसे से ट्रैवलिंग खर्चा करते हैं, अपने पैसे से भोजन करते हैं, अपने पैसे से जहाँ तक होता है एक दूसरे को मदद करते हैं। इस तरह के लोग आज भी अपने क्षेत्र में, अपने देश में कायम हैं, जिसके बल पर यह संस्था चलती है।
डॉक्टर साहब, एक और सवाल है कि एक हाथ से तो ताली कभी नहीं बज सकती, ताली बजाने के लिए भी दो हाथों की ज़रूरत होती है। स्वाभाविक है कि जब आप इस फील्ड में आए हैं, इस क्षेत्र में आए हैं, तो आप अकेले संभव नहीं है, बहुत सारे लोगों का जुड़ना और बहुत सारे लोगों की मदद की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत सारे लोग आपसे जुड़ रहे हैं, जुड़ने का क्या कुछ प्रक्रिया है, उनके लिए क्या एजुकेशन की ज़रूरत है, उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है और किस तरह आपके अदृश्य अपार फाउंडेशन से जुड़े और जुड़कर लोगों की सेवा करें, वो भी मुफ्त में बिना किसी लोभ लालच के।
दरअसल में हम अपनी संस्था से युवा को और जो रिटायर्ड पर्सन हैं उनको मैं जोड़ता हूं, उनको बताता हूं कि अदृश्य अपार फाउंडेशन एक सेवायुक्त बुजुर्गों के अनुभव के आधार पर सेवा करने की जो परंपरा हमारे देश में, हमारी संस्कृति में, हमारे ब्लड में जो कूट कूट करके भरी हुई है, उसको फिर से जागृति करें। और इस जागृति से आपका क्या होगा तो इंटरटेनमेंट होगा, और इंटरटेनमेंट होगा तो आपकी ब्लड प्रेशर, आपका हार्ट अटैक, आपका रहन सहन इत्यादि आपका कंट्रोल होगा। तो जुड़ने के लिए कोई मेरे संस्था में कोई खास डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। आप में सिर्फ एक सेवा की भावना होनी चाहिए जो निस्वार्थ होनी चाहिए, वो भी हो और ज़्यादा पढ़े लिखे लोग भी हों, जिनकी जो एजुकेशन है उसके आधार पर हम उनकी सेवाएं डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
चाहे वो कम पढ़े लिखे लोग भी हो तो कर सकते हैं।
जैसे कि अगर मान लीजिए कोई रिटायर्ड पर्सन है हमारे यहाँ, कोई इस तरह के एसडीएम है हमारे टीम में जिनकी गाइडलाइन है, एक आध जज भी मेरे साथ में है, बहुत सारे डॉक्टरों का टीम है और वो लोग निःशुल्क आकर के इस संस्था में सेवा करना चाहते हैं। और मैं इस चाहता हूँ कि निःशुल्क सेवा करने से, निःशुल्क साधारण बात नहीं है, सेवा साधारण बात नहीं है, उसमें भी निःशुल्क आपको करना है तो बहुत बड़ी बात है। वो आत्मिक उपज उपज होती है। निःशुल्क दान करना ये साधारण बात नहीं है। दान वही व्यक्ति कर सकता है जिसमें आत्मिक ज्ञान हो, आध्यात्मिक ज्ञान हो और उसको ये समझ हो कि हमको आज न कल यहाँ से छोड़ करके जाना है, तब वो इस तरह की ओर झुकता है।
जान।
और एक चीज़ हम चलते चलते आपको ये कहना चाहते हैं कि जब आपकी ज्ञान इंद्रियां और कर्म इंद्रियां स्थूल हो जाती है, तब आप सोचते हैं कि हमने अपने जीवन में कुछ नहीं किया। तो अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। जब साठ पैंसठ वर्ष की अवस्था में आपकी ज्ञान इंद्रियां और कर्म इंद्रियां स्थूल हो जाएगी, और फिर आप सोच करके सही ढंग से उच्चारण नहीं कर पाएंगे, सही ढंग से सेवा नहीं कर पाएंगे, तो फिर तो आपकी ज़िंदगी निरर्थक बीत गई।
अच्छा जी।
क्यों कि धन और संपत्ति तो यहीं छोड़ करके जाना है। जिसके लिए आपने दिन रात मेहनत की, जिस परिवार के लिए आपने दिन रात मेहनत की, जिस बच्चे के लिए आपने इतना बड़ा त्याग किया, एक ओहदे पर पहुंचा दिया। बहुत बहुत ऐसे परिवार हैं, मैं कहना नहीं चाहूँगा कि उनकी रिटायरमेंट भी अच्छी है, उनके ज़मीन जायदाद भी अच्छे हैं, परिवार भी अच्छे हैं, लेकिन दो वक्त की रोटी नहीं है। सोच करके देखिए।
डॉक्टर साहब ये सवाल है मेरा कि आपको क्या लगा कि आप इस क्षेत्र में आए, मतलब कैसे आपको लगा कि हमारे पूरे बिहार, पूरे देश की हम बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल आपने बिरौल से शुरुआत की है, बिरौल के इस धरती से शुरुआत की है जहां लोग जागरूक नहीं है, जहां के लोग अदृश्य फाउंडेशन का मतलब नहीं समझते, वृद्धा आश्रम क्या होता है वो नहीं जानते, क्योंकि गांव और सुदूर इलाका है। तो यहाँ पर आप अदृश्य फाउंडेशन के तहत एक बहुत बड़ा वृद्धाश्रम बनाने जा रहे हैं, वो नक्शा पीछे वो भी हम दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले यह है कि यहाँ के लोग जागरूक कैसे होंगे, उनको जागरूक कैसे करना, उनको बताना कैसे है लोग।
देखिए, तो मैंने तो आपको बताया कि मुझे मुझे तीस साल से ये डिजाइनिंग चल रही थी दिमाग में, और ये प्रेरणा मेरी माँ ने दी थी। माँ मेरी दरअसल में पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन वो कहती थी बराबर कि एक वृद्धाश्रम बना देना है। अब वृद्धाश्रम का क्या अर्थ होता है वो नहीं समझती थी, लेकिन बताती थी कि वृद्धाश्रम बना देता था।
लेकिन माँ की इच्छा भी पूरी कर दी।
माँ की इच्छा पूरी करने के लिए मैंने बिरौल की धरती को पहले प्रणाम किया और यहाँ से मैंने कुछ ज़मीन खरीद करके डोनेट भी किया और संस्था को ए, सारा रजिस्टर्ड हमने कराया, कंपनी एक्ट से हमने रजिस्टर्ड कराया, उसके बाद नीति आयोग से रजिस्टर्ड करवाया, उसके बाद A T G, ten A, twelve A, I S O, यानी ऑल डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट से हमने संस्था को रजिस्टर्ड कर दिया। इवन तक कि हमने इस बैलोज को भी पेटेंट करवाया और लोगों को भी मैंने पेटेंट करवाया, क्योंकि मेरा मिशन बिरौल ही नहीं, मेरा मिशन पूरे भारत और पूरे दुनिया में इसको फैलाना है। मैं वो सोच करके काम कर रहा हूँ, भले ही लेट लगे, हमारे अपने अवस्थाएं में नहीं हो, लेकिन मैं ऐसा नींव डाल करके जा रहा हूँ कि आने वाला साल इनको याद करेगा कि कोई कुछ यहाँ से दे करके गया है। और उसकी नियम और शर्तें हैं।
मैं परिवार को तोड़ना नहीं जानता हूँ, मैं परिवार को जोड़ करके, वृद्धाश्रम को जोड़ करके उसमें ये संस्कृति डाल करके चलाना चाहता हूँ, जिसके बहुत सारे नियम हैं। वृद्धाश्रम में जो आएंगे उसका फॉर्म है, कार्यकर्ता का फॉर्म है, उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का फॉर्म है, सारे फॉर्म है, आप फॉर्म के नियम है, उस नियम को जो फॉलो करेंगे वही संस्था में रहेंगे, अन्यथा संस्था में नहीं रहेंगे। अब बात आपने बहुत अच्छी बात कहा कि आखिर बिरौल से ही क्यों आपने स्टार्ट किया। तो दरअसल में यहाँ से साठ सत्तर किलो मेरे घर पड़ता है और बिरौल में आकर के हमने बस गया, तो हमारे पूजनीय धरती तो बिरौल ही हुई ना। तो इसलिए हम बिरौल से, बिरौल में बहुत ऐसे लोग हैं, मैं इस धरती को बहुत नमन करता हूँ। यहाँ के एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं डॉक्टर नौशाद जी, जो अमेरिका में रहते हैं। यहाँ के एक बहुत निम्न परिवार से लेकर के अभी पूरे हिंदुस्तान में मुकेश सहनी जी को जान रहे हैं, वीआईपी पार्टी को। तो ये बिरौल की धरती तो पूजनीय है ही। तो मैं भी यहाँ से सोच सोच रहा हूँ क्यों न एक छोटा सा काम इस धरती से स्टार्ट करके पूरे हिंदुस्तान में इस तरह का मैसेज जाए कि बिरौल भी कोई एक शहर है और यहाँ भी एक वृद्धों के लिए अच्छी सेवा की सुविधा है। लोग यहाँ आकर के जुड़ेंगे और सारे नियम को फॉलो करेंगे, उसकी जो फ़ायदा है वो लेंगे।